हेलो बच्चों, वेक्टर्स हमारा कंप्लीट हो गया है और आज हम फिजिक्स में आगे बढ़ रहे हैं और हमारी यूनिट का नाम है, चैप्टर का नाम है kinematics. kinematics क्या होती है? kinematics फिजिक्स की एक ब्रांच है जो डील करती है ऑब्जेक्ट्स इन मोशन, जो ऑब्जेक्ट मोशन में है। ठीक है भाई। अब kinematics को हम लिख सकते हैं branch of physics which deals with object or body in motion, object or body in motion without cause. Body motion में है, कारण क्या है उसके हमें कोई मतलब नहीं है, उसको बोलते हैं kinematics. एक कार चल रही है, किस velocity से चल रही है, कैसे चल रही है, ये kinematics है। वो क्यों चल रही है उससे हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन तो इसको क्या बोला जाता है, kinematics. और जहां विद कॉज की बात आए, कारण भी कंसीडर किया जाए, उसको बोलते हैं डायनेमिक्स। ठीक है, ये हमारे सिलेबस में नहीं है, या आगे जाके कुछ आएगा, इसको बोलते हैं kinematics. मेरी बात समझ में आ रही है बात? ठीक है, जैसे आगे जाके हम लोग पढ़ेंगे सर्कुलर मोशन वगैरह, तो वहाँ वो बॉडी घूम रही है, क्यों घूम रही है, किस वजह से घूम रही है, समझ रहे हैं मेरी बात, वो डायनेमिक्स में आ जाती है। फिलहाल हमें किसकी बात करनी है, kinematics की, तो फिलहाल हम इसके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। kinematics का मतलब डायनेमिक्स, जिसमें मोशन का कारण क्या है वो चाहिए, सर्कुलर मोशन वगैरह आएंगे आगे, वहाँ देखेंगे। ठीक है भाई, तो kinematics क्या होता है, जिसमें बॉडी मोशन में है और कारण क्या है उससे हमें कोई मतलब नहीं है, कारण क्या है उससे हमें कोई मतलब नहीं है। तो kinematics is the branch of physics which deals with object in motion without cause. ठीक है भाई, इतनी बात समझ में आ गई kinematics क्या होता है। इसके बाद बात आती है क्या, types of motion. पहली बात आती है मोशन, रेस्ट क्या होता है। वैसे वैसे बातें करते हैं पहले rest, what is rest? Generally rest और मोशन दो बातें होती हैं, रेस्ट और मोशन दो बातें होती हैं, दोनों एक दूसरे के रिलेटिव है। अगर किसी बॉडी की पोजीशन टाइम और सराउंडिंग अकॉर्डिंग चेंज ना हो तो उसको क्या बोलते हैं, रेस्ट पे। जैसे मैं यहाँ खड़ा हूँ आपके सामने और मैं यहीं खड़ा रहता हूँ, सराउंडिंग में आपको क्या दिखाई दे रहा है, पीछे बोर्ड है, सामने कुछ दिखाई दे रहा हो दाएं बाएं, और कुछ टाइम बाद देखोगे तब भी आपको वही दिखाई दे रहा है, इसका मतलब मैं रेस्ट। सराउंडिंग के अकॉर्डिंग, आसपास की चीज़ों के अकॉर्डिंग और टाइम के अकॉर्डिंग अगर मेरी पोजीशन चेंज नहीं हो रही then I am at rest. और अगर सराउंडिंग और टाइम में कुछ भी चेंज हो रहा है तो मैं मोशन में हूँ। ठीक है, रेस्ट क्या होता है, a body is at rest if its position do not change with time and surrounding, with time and surrounding. तो मोशन क्या होता है? A body is in motion if its position changes with time and surrounding. अब एक गाड़ी रोड पे चल रही है, हर इंस्टेंट पे उसकी लोकेशन चेंज हो रही है, टाइम के अकॉर्डिंग चेंज हो रही है। तो टाइम के अकॉर्डिंग और सराउंडिंग के अकॉर्डिंग चेंज हो रहा है, इसका मतलब वो मोशन में है। ये दो बेसिक बेसिक बात नहीं कि ये होता क्या है, ठीक है। जस्ट इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं कि रेस्ट होता क्या है। हमें पता है रेस्ट पे रुकी हुई है, रुकी हुई है, रेस्ट पे है, लेकिन है क्या? पोजीशन चेंज ना हो उसकी, चेंज हो तो मोशन, ठीक है भाई। इतनी बात समझ में आ गई। इसके बाद अगर मैं बोलूँ कि भाई मोशन है, ठीक है, कितने प्रकार के होते हैं, तो अगर मैं बोलूँ types of motion, types of motion, तो पहला इसके अंदर आता है one dimensional motion. One dimensional motion क्या होता है? If a body moves in a straight line then it is one dimensional motion. मेरी बात समझ में आ गई? अगर एक बॉडी सीधी जाती सीधी स्ट्रेट, तो उसको क्या बोलेंगे? One dimensional motion. क्या बोलेंगे उसको? One dimensional motion. ठीक है भाई, ये बात समझ में आ गई। तो अगर हम बात करें इसमें आगे, क्या क्लियर हो गया वन डायमेंशनल मोशन क्या होता है? ठीक है भाई, हो गया, समझ में आ गया सर कि अगर एक बॉडी सीधी चले तो वो वन डायमेंशनल मोशन होता है। ठीक है, तो बताओ ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। अगर एक बॉडी इधर जा रही है we speed से पाँच मीटर पर सेकंड से, तो क्या ये one dimensional motion x axis के along? Yes, one D, one dimensional. अगर एक बॉडी इधर जा रही है थ्री मीटर पर सेकंड से, तो ये भी वन डायमेंशन, यस। और अगर एक बॉडी इधर जा रही है फाइव मीटर पर सेकंड से, तो क्या ये भी वन डायमेंशनल मोशन? यस, ये भी वन डायमेंशनल मोशन। तो अगर एक बॉडी एक्स एक्सिस के अलोंग जाए, वाई एक्सिस के अलोंग जाए या जेड के अलोंग जाए, तो वो क्या कहलाएगा? One dimensional motion. इतनी बात मुझे समझ में आ जाती है। इसके बाद अगर मैं बोलूं कि भाई अगर एक बॉडी एक प्लेन में मूव कर रही है, ये ऐसे दस मीटर पर सेकंड, तो क्या ये वन डायमेंशनल मोशन है? क्या ये वन डायमेंशनल मोशन है? क्योंकि इसमें एक्स वाई प्लेन है, इधर जा रही है सीधी। तो कोऑर्डिनेट्स की अगर बात करें तो हर इंस्टेंट पे दो कोऑर्डिनेट आएंगे एक्स और वाई के, हर इंस्टेंट पे एक्स और वाई के दो कोऑर्डिनेट आएंगे, मैं आपको बता देता हूँ। तो क्या ये वन डायमेंशनल मोशन है या नहीं है, ये बताओ। वन डायमेंशनल मोशन में मैंने आपको बेसिक बताया था कि स्ट्रेट लाइन मोशन, और यहाँ पे क्या हो रहा है, हर इंस्टेंट पे एक्स वाई दोनों कोऑर्डिनेट आ रहे हैं। क्या मैं तुम्हें कंफ्यूज कर रहा हूँ? तो आप मान सकते हो मैं कंफ्यूज कर रहा हूँ। तो मुझे ये बताओ ये वन डायमेंशनल है या नहीं, सोचो। ये वन डायमेंशनल मोशन है, वन डी। क्यों? पहली बात तो ये कि ये बॉडी सीधी जा रही है, velocity कांस्टेंट है, तो velocity एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसमें दो चीजें होती हैं, मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन। और अगर ये कांस्टेंट है इसका मतलब मैग्नीट्यूड फिक्स और डायरेक्शन एक है, डेफिनेट। इसका मतलब मैग्नीट्यूड फिक्स डायरेक्शन एक ही है, और डायरेक्शन एक ही है तो सीधी जाएगी ना। कोऑर्डिनेट हर इंस्टेंट पे अगर होगा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक दूसरे को इस टाइप से एडजस्ट करेगा कि वो स्ट्रेट लाइन फॉलो करे। <clears throat> तो ये भी वन डायमेंशनल मोशन कहलाएगा। जरूरी नहीं है कि एक्स एक्सिस के अलोंग हो या वाई के अलोंग हो या जेड के अलोंग हो। ठीक है, बात समझ में आ गई। ये तो था एक प्लेन, इसको मैं यूं लिख सकता हूँ two i cap plus three j cap. ऐसे मैंने एग्जाम्पल दिया, क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी आपके पास कि velocity of a body is given by this, is this one dimensional motion, two dimensional motion, three dimensional motion. बच्चे कंफ्यूज, यार इसमें तो एक्स वाई दोनों कोऑर्डिनेट आ गए, टू डायमेंशन लिख दो। नहीं, वन डायमेंशनल मोशन है। क्या बेटा ये वन डायमेंशनल मोशन, ठीक है, ध्यान रखना वन डायमेंशनल मोशन कैसा होता है। ठीक है भाई, इतनी बात मुझे समझ में आ गई। तो अगर velocity कांस्टेंट हो, if velocity constant then acceleration zero, समझदार हो तो velocity कांस्टेंट है, acceleration जीरो है, तो स्ट्रेट लाइन आनी आनी है। velocity कांस्टेंट बताया था मैंने यहाँ पे, ये चीज इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो वन डी आगे बात समझ में। इसी में आपके पास एक चीज और ध्यान रखनी है, क्या? If velocity given, acceleration भी given, then may be one D may not be one D. अगर velocity गिवन है, acceleration गिवन है, तो वन डी हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। कैसे कैसे वो देखो।
मान लीजिए क्वेश्चन ही लेके चलता हूं मैं, velocity गिवन है आपको two i minus four j, acceleration vector given है आपको i minus two j. Is this one dimensional motion और नॉट? ये क्वेश्चन मान लो पूछा जाए आपसे बेसिक, तो आप क्या बताएंगे इसके अंदर? देखो velocity है एक्स एक्सिस के अलोंग टू मैग्नीट्यूड और वाई के अलोंग फोर मैग्नीट्यूड है, मतलब वाई का एक्स से डबल है। यहां देखा जाए तो एक्स का कोऑर्डिनेट वन है और वाई का डबल है, तो बेसिक फॉर्मेट तो सेम है, इसका वन इसका डबल, इसका जो भी है उसका डबल, लेकिन टू की जगह वन, फोर की जगह टू, और पहला term plus plus minus minus. इसका मतलब यहां से हम देखें और एनालाइज करें तो acceleration velocity की ही डायरेक्शन में है। Acceleration is in direction of velocity, इसका मतलब बॉडी की velocity बढ़ेगी, मतलब जिधर वो पहले चल रही थी उसी डायरेक्शन में ही बढ़ेगी। इसका मतलब जो स्ट्रेट लाइन मोशन उसका था उसी डायरेक्शन में उसकी velocity बढ़ती जाएगी। इसका मतलब जो पाथ था one dimensional motion change, straight line path change नहीं होगा। तो हम क्या बोलेंगे, one D, because accelerate in same straight line path. Body जो एक्सेलरेट होगी वो स्ट्रेट लाइन पाथ से होगी अगर velocity और acceleration सेम डायरेक्शन में है तो, because accelerate in same path and acceleration and velocity are in same direction. ये बात मेरी समझ में आ गई। acceleration और velocity अगर सेम डायरेक्शन में हो तो भी वन डायमेंशनल मोशन होता है, तो भी वन डायमेंशनल मोशन होता है। ठीक है भाई, ये बात समझ में आ गई। acceleration और velocity सेम डायरेक्शन में हो तो भी क्या होता है, वन डायमेंशनल मोशन। और देख लो, मान लो velocity आपको दे दी two i cap plus हाँ minus two i cap plus six j cap, और acceleration आपको दे दी i cap plus j cap. ठीक है, यहाँ पे इसको ये काम करो, थ्री आई कैप ले लो माइनस नाइन जे कैप, ऐसे लेके चलते हैं पहले। तो velocity और acceleration अगर देखा जाए तो velocity और acceleration अगर देखा जाए तो यहाँ क्या था, टू कॉमन ले लिया था, i minus two j i minus two j same था ना बिल्कुल। acceleration की जो ग्राफ में अगर मैं लाइनें ड्रॉ करूं तो वही बनेगी जो acceleration की बनेगी। इसका मतलब मेरी बात समझ पा रहे हैं, one one two two put करें एक्स में तो इस टाइप से पॉइंट्स बनेंगे, तो velocity के और acceleration के सेम बनेंगे, सिर्फ एक डबल होगा, लेकिन लाइन तो वही फॉलो हो रही है ना। तो अगर velocity और acceleration एक दूसरे का कुछ मल्टीपल आ जाए तो वन डायमेंशनल मोशन होगा, ध्यान रखना। कैसे, यहाँ देखो, यहाँ पे मैं लेता हूँ माइनस टू कॉमन, तो आई माइनस थ्री जे, यहाँ मैं लेता हूँ three common, i minus three j. तो ये बेसिक दोनों का क्या है, सेम, एक दूसरे के कुछ ना कुछ मल्टीपल है, पहली बात। दूसरा माइनस आ रहा है, माइनस आ रहा है का मतलब acceleration velocity से अपोजिट है, acceleration velocity से अपोजिट है। पहली बात तो ये दोनों सेम है, सेम है तो motion is one D. Motion क्या है बेटा, वन डी। अगर ये चीज सेम आ जाए और ये सिर्फ मल्टीपल आए, एक्स की जगह टू एक्स आ जाएगा, वाई की जगह टू वाई आ जाएगा, एक ही बात है। तो ये चीज अगर सेम आ जाती है कॉमन दोनों में तो वन डी कहलाएगा। तो क्या कहलाएगा, वन डी, ठीक है। और माइनस साइन इसका मतलब एंटी पैरेलल। एंटी पैरेलल का मतलब क्या हुआ कि velocity आगे है तो acceleration पीछे। इसका मतलब क्या हुआ, पहले velocity डिक्रीज होगी, फिर जीरो होगी और उसके बाद acceleration की डायरेक्शन में बॉडी मूव करना शुरू कर देगी। ये बाद में पढ़ेंगे आगे जाके, फिलहाल हम बात कर रहे हैं वन डी और टू डी की। तो अगर इस टाइप से कुछ चीज़ें कॉमन आ जाए तो ये वन डी, और नहीं आए तो टू डी। जैसे मान लो क्वेश्चन आ जाए velocity is equal to two i plus four j, acceleration is equal to i cap minus three j. अब यहाँ देखो एक्स कोऑर्डिनेट क्या है टू, वाई कोऑर्डिनेट क्या है फोर। किसी भी पॉइंट के ऊपर एक्स और वाई इतना आ रहा है और ए की वैल्यू अलग आ रही है, इसका मतलब acceleration और velocity दोनों अलग अलग डायरेक्शन में है और दो कोऑर्डिनेट हैं, तो कैसा होगा, टू डायमेंशनल मोशन। ये हम पढ़ेंगे अभी। तो not one D, one D नहीं होगा। वन डी कब नहीं होगा, जब यहाँ से कुछ कॉमन नहीं आए। तो वन डायमेंशनल मोशन क्या होता है समझ में आ गया, स्ट्रेट लाइन मोशन, ठीक है। कभी कभी आ जाते हैं क्वेश्चन ऐसे। इसके बाद कोई आपसे पूछे भाई टू डायमेंशनल मोशन क्या होता है, तो बेटा टू डायमेंशनल मोशन क्या होता है, two dimensional motion, if path of a body is not a straight line, it is curved, then it is in two dimension and known as कर्वीलिनियर मोशन। क्या बोलते हैं इसको? कर्वीलिनियर। इसमें कर्व बनता है, कर्व। जैसे आगे आगे आप पढ़ेंगे प्रोजेक्टाइल, तो प्रोजेक्टाइल टू डायमेंशनल मोशन है। टू डायमेंशनल मोशन एक प्लेन के अंदर मोशन हो, मतलब क्या हुआ, टू डायमेंशनल मोशन में दो कोऑर्डिनेट यूज होते हैं। तो आपने पढ़ा होगा नाइन्थ में टेंथ में कि मतलब ये हमारे पास तीन कोऑर्डिनेट होते हैं, एक्स वाई जेड, वेक्टर में पढ़ाया था मैंने। तो एक्स वाई कोई दो कोऑर्डिनेट लेके, कोई दो कोऑर्डिनेट एक्स लेके क्या बनता है, एक प्लेन। लाइन क्या होती है? Straight line. कोई दो लाइन है एक्स और वाई मिलके क्या बनेगा? प्लेन सरफेस। जैसे बोर्ड क्या है? प्लेन। ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, तो ये क्या है? सरफेस। अब इस सरफेस में स्ट्रेट लाइन आ जाए तो वन डी, लेकिन ये टू डायमेंशनल मोशन, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक मान लो मकोड़ा चल रहा है तो मकोड़ा ऐसे जाएगा, तो कौन सा मोशन है उसका? Two D. तो अगर एक बॉडी प्लेन में मूव करती है तो उसको क्या बोलते हैं? Two dimensional motion. मैं लिख सकता हूँ if a body moves in a plane then it is two dimensional motion. जैसे insect crawling on surface, example दे रहा हूं मैं, ठीक है। अच्छा, या revolution of earth around sun, क्या बोलेंगे इसको? अर्थ सन के अराउंड एक सर्कल में घूमती है। जैसे ये सन है, इसके अराउंड वो ऐसे घूमती है, तो क्या बन रहा है? ये प्लेन बन रहा है, सर्कल बन रहा है, तो वो भी एक टू डायमेंशनल मोशन होगा, क्योंकि ये ऐसे है तो ऐसे घूमेगी। और अगर देखा जाए तो एक ऐसे सरफेस बनेगा, तो सरफेस का मतलब प्लेन, प्लेन क्या होता है? सरफेस, समझ रहे हैं ना। तो जिसके ऊपर हाथ ऐसे फेरा जाए वो सरफेस प्लेन सरफेस, और जिसके ऊपर हाथ ऐसे जाए वो कर्व सरफेस। तो प्लेन सरफेस की बात कर रहे हैं, समझ गए। तो अर्थ सन के राउंड ऐसे घूमते हैं, मून अर्थ के राउंड एक सर्कल में घूमता है। तो जो सर्कुलर पाथ होता है वो किसमें आता है? टू डी में। जो सर्कुलर पाथ है वो किसमें आएगा? टू डी में। लिख दूं मैं सर्कुलर पाथ टू डायमेंशनल, समझ गए मेरी बात। सर्कुलर पाथ जो होता है वो कैसा होता है? टू डायमेंशनल, ठीक है भाई। इंसेक्ट मतलब एक प्लेन सरफेस पे कोई बॉडी मूव कर रही है तो वो क्या होगा? Two dimensional. अगर यूनिट वेक्टर की टर्म में लेके चलें तो velocity मैंने कहा था आई प्लस टू जे ले लो, और acceleration ले ली जाए I plus four J. I और जे में से कुछ कॉमन नहीं आ रहा, इसका मतलब दोनों अलग अलग हैं, अलग अलग हैं तो velocity और acceleration की डायरेक्शन अलग अलग होगी, velocity और acceleration की डायरेक्शन अलग अलग होगी। कुछ हमने नाइन्थ में पढ़ा हुआ है, उसके बेस पे मैं बोलूँ अगर एक बॉडी इधर जा रही है, acceleration है इधर, तो क्या होगा, ये velocity धीरे धीरे इधर की तरफ मुड़ेगी, और ये अगर ऐसे मुड़ता है तो इसका मतलब क्या हुआ, कर्वीलिनियर मोशन हो गया, और कर्वीलिनियर है तो टू डायमेंशनल मोशन। बात समझ में आ रही है? तो acceleration और velocity सेम डायरेक्शन में है तो straight line motion, one D motion. और वो स्ट्रेट लाइन में कब होगा, जब आई और जे वाली कोई भी टर्म आपस में कॉमन आ जाए और बाहर एक कांस्टेंट बचे, जैसे मैंने वन डी के सवाल करवाए थे आपको। इतनी बात समझ में आ जाती है आप लोगों को कि ये कैसे होगा, ठीक है। तो टू डी क्या होता है समझ में आ गया, टू डायमेंशनल मोशन में प्लेन, ठीक है भाई। इसके बाद अगर बात करूं मैं कि थ्री डायमेंशनल मोशन क्या होगा, अगर मैं इसके बाद बात करूं कि थ्री डायमेंशनल मोशन क्या होगा, if a body moves in space all x, y and z coordinates changes with time, मतलब kite flying, bird flying in sky, kite वगैरह उड़ रही है, फ्लाई बर्ड वगैरह उड़ रहा है, तो ऐसा तो है नहीं कि वो बिल्कुल सीधा जाएगा, वो कभी ऊपर नीचे दाएं बाएं तीनों कोऑर्डिनेट चेंज करेगा। इसका मतलब वो थ्री डायमेंशन में आ जाता है। मतलब अगर कोई बॉडी एक सरफेस से हटके चले, एक स्कूटर है रोड पे चल रहा है, सीधा चल रहा है तो वन डी मोशन, लेकिन अगर वो ऐसे ऐसे चल रहा है, ऐसे ऐसे, तो रोड के टच में है, रोड से उसकी हाइट, एक स्कूटर है उस पर कोई बच्चा बैठा हुआ है सीधा चल रहा है, तो स्कूटर से उसकी हाइट एक मीटर है, चाहे वो टेढ़ा चल रहा हो ऐसे, तो हाइट तो हमेशा एक ही रहेगी। मान लो जेड एक्सिस क्या हो गई फिक्स, एक्स वाई में चेंज आ रहा है तो वो टू डायमेंशनल मोशन, कोऑर्डिनेट किसके चेंज हो रहे हैं, एक्स और वाई के। इसका मतलब जिसके कोऑर्डिनेट चेंज होंगे वही उसी डायरेक्शन मोशन। अगर सीधा चल रहा है तो एक ही डायरेक्शन में कोऑर्डिनेट चेंज हो रहा है। भाई वन डायमेंशनल मोशन मैंने आपको बताया क्या होता है, सीधा चलना। इस सीधा चलना का मतलब एक्स एक्सिस, तो अगर एक बॉडी एक्स एक्सिस में चल रही है तो एक ही डायरेक्शन में कोऑर्डिनेट चेंज हो रहे हैं ना, समझ रहे हो। और वाई में चल रहा है तो वाई में चेंज हो रहा है। अभी आप कहोगे कि एक हम एक आपने एग्जांपल दिया था two i plus three j plus k, ठीक है, वहाँ पे आई माइनस समथिंग जे कुछ भी कॉमन आ गया था, ओनली मैग्नीट्यूड चेंज हुआ था मल्टीपल में, मेरी बात समझ रहे हो आप। इसका मतलब एक फिक्स चीज आ गई, वही आगे जाकर रिपीट हो रही है। तो वन डायमेंशनल मोशन में बेसिक बात करें तो वन डायमेंशनल मोशन में एक कोऑर्डिनेट चाहिए, टू डायमेंशनल में दो चाहिए और थ्री में तीनों चेंज होंगे टाइम के साथ। तो इसमें एक पतंग उड़ रही है, एक्स वाई जेड तीनों चेंज हो रहे हैं, एक स्कूटर चल रहा है, एक्स और वाई चेंज हो रहे हैं, जेड फिक्स है, और स्ट्रेट लाइन में एक कोऑर्डिनेट चेंज हो रहा है, ठीक है।
तो थ्री डायमेंशनल मोशन क्या होता है? जिसमें बॉडी सरफेस से हटके चले। क्लियर? तो one dimension, two dimension, three dimensional motion क्या होता है मेरे ख्याल समझ में आ गया होगा। वन डायमेंशनल मोशन में स्ट्रेट लाइन, थोड़ा बहुत घुमा रखा था मैंने बता दिया। टू डायमेंशनल मोशन में क्या होता है? टू डायमेंशनल मोशन में बॉडी एक सरफेस पे, एक प्लेन पे चलती है। थ्री डायमेंशनल मोशन में स्पेस में, स्पेस का मतलब open space, X Y Z तीनों कोऑर्डिनेट चेंज हो। ठीक है भाई, ये मुझे समझ में आ गया थ्री डायमेंशनल मोशन क्या होता है, वन डायमेंशनल क्या होता है।